बेस्टसेलर पुस्तक you can heal your life की लेखिका की अन्य सफल पुस्तक हार्ट थॉट्स का हिंदी अनुवाद, खुद को हील करने के 111 मंत्र। यह किताब लुइस एल हे द्वारा लिखी गई है। चैप्टर 11 मैं अपने लिए अद्भुत नए विश्वासों की रचना करता हूँ। जीवन बहुत सादा है। हम में से प्रत्येक अपनी भावनाओं और तौर तरीकों से अपने अनुभवों की रचना करता है। हम जो अपने लिए विश्वास करते हैं और अपने जीवन के प्रति धारणाएँ रखते हैं, वही घटित हो जाता है। ये कुछ विश्वास हैं जिसकी रचना मैंने स्वयं के लिए की और जो मेरे लिए काम करती है। मैं हमेशा सुरक्षित हूँ। मैं जो कुछ जानना चाहता हूँ वह मुझे उद्घाटित हो जाता है। जो कुछ भी मुझे चाहिए वह सही समय पर, सही दशा में और सही श्रृंखला, सीक्वेंस में मिल जाता है। जीवन प्रसन्नता है और प्रेम से परिपूर्ण है। जहाँ भी मैं जाता हूँ, फलता फूलता हूँ। मैं बदलने के लिए और बढ़ने के लिए तैयार हूँ। मेरी दुनिया में सब कुछ ठीक है। चैप्टर ट्वेल्व। मैं अपने अंदर संभावनाओं के एक योग को अनुभव करता हूँ। आप इस क्षण क्या सोच रहे हैं, यह नोट करें। क्या यही सोच आपके भविष्य की रचना करेगा? क्या यह सोच नकारात्मक है या सकारात्मक है? इसे नोट करें और इसको ध्यान में रखें। संभावनाओं के योग का आपके लिए क्या अर्थ है? इसको आप ऐसे देखिए कि संभावनाओं की कोई सीमा नहीं है। उन सब सीमाओं के पार जाना जो हमने अपने लिए बना ली है। आप जो कुछ भी संभव समझते थे उसके पार अपने मन को जाने दीजिए। यह नहीं किया जा सकता है, यह काम नहीं करेगा, यह पर्याप्त नहीं है, यह काम करने का तरीका नहीं है। या कितनी बार आपने इन बाधाओं सीमाओं का उपयोग किया है? क्योंकि मैं एक औरत हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकती। क्योंकि मैं एक आदमी हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मेरे पास पर्याप्त शिक्षा नहीं है। आप इन सीमाओं से बंधे रहते हैं क्योंकि ये आपके लिए आवश्यक है। पर सीमाएँ आपको अपनी संभावनाओं को पूर्णतया विकसित नहीं होने देते या उसकी पूर्ण अभिव्यक्ति नहीं हो पाती। हर बार जब आप कहते हैं मैं नहीं कर सकता, आप स्वयं को सीमाबद्ध कर लेते हैं। क्या आप जो आज हैं उसके पार जाना चाहते हैं? चैप्टर थर्टीन। हमारा व्यापार या कार्य एक दिव्य विचार है। यदि आप वहां पर काम करते हैं जहां प्रेम व हंसी खुशी है और आपके कार्य की सराहना की जाती है, तब आप इतना बढ़िया काम करेंगे और पहले से दोगुनी मेहनत करेंगे। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर ज़्यादा योग्यता और प्रतिभा है जितनी पहले नहीं थी। हमारा व्यापार या कार्य एक मन में एक दिव्य विचार है। वह दिव्य प्रेम से निर्मित हुआ है। उसका रख रखाव तथा संरक्षण प्रेम द्वारा होता है। प्रत्येक कर्मचारी यहाँ पर इस वक्त प्रेम के आकर्षण से खिंचा हुआ आया है और उसका यहाँ पर समय और इस स्थान पर होना दिव्य अधिकार है।
दिव्य सामंजस्य हम सबके अंदर व्याप्त हो रहा है और हम सब अत्यधिक उत्पादकता एवं प्रेममय रूप के साथ साथ बह रहे हैं। हम प्रेम की प्रक्रिया द्वारा ही इस स्थान पर पहुँचे हैं। हमारे व्यापार का प्रत्येक पहलू दिव्य और सही क्रिया द्वारा परिचालित होता है। हमारे उत्पाद और सेवाएँ दिव्य बुद्धि द्वारा रची जाती हैं। दिव्य प्रेम के द्वारा हमारे पास वे लोग आते हैं जो हमारे प्रेम पूर्वक काम में सहायता करते हैं। हम शिकायत करने की और भर्त्सना करने की पुरानी पद्धति को छोड़ देते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि यह हमारी संचेतना है जो व्यापार में हमारी परिस्थितियों को रचती है। हम यह जानते हैं और घोषित कर रहे हैं कि व्यापार में हम दिव्य सिद्धांतों ऊपर चल सकते हैं और हम प्रेम से अपने मानसिक औजारों के प्रयोग द्वारा अपने जीवन को और समृद्ध व बेहतर तरीके से जी सकते हैं। मानव मस्तिष्क की सोच की सीमाओं में हम बंधना नहीं चाहते, सीमित नहीं होना चाहते। दिव्य मस्तिष्क मन हमारा व्यापारिक परामर्शदाता है और उसके पास हमारे लिए ऐसी योजनाएँ हैं जिसको हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा। हमारा जीवन खुशी व प्रेम से परिपूर्ण है क्योंकि हमारा व्यापार एक दिव्य विचार है और वह ऐसा ही है। चैप्टर 14 हमारा व्यापार फल फूल रहा है। दूसरों की सफलता में खुशियाँ मनाइए क्योंकि सबके लिए बहुत है। हम सार्वभौमिक मन के साथ एक हैं तथा इसलिए सारी बुद्धिमत्ता एवं ज्ञान हमें इसी समय और यहीं पर उपलब्ध है। हमें दिव्यता रास्ता दिखा रही है और हमारा व्यापार फल फूल रहा है, उसका विस्तार हो रहा है और वह बढ़ रहा है। धन की आवक पर हमारी जो नकारात्मक सोच थी वह अब पीछे छूट गई है। हम अपनी चैतन्यता को एक बड़ी छलांग के लिए खोल देते हैं, यह सोचकर कि हमारे बैंक खाते में बड़ी मात्रा में धन आ रहा है और इस बात को हम स्वीकार कर रहे हैं। हमारे पास इस्तेमाल करने के लिए, दूसरों को बांटने के लिए फालतू धन काफी है। संपन्नता के नियम के अनुसार हमारे पास प्रचुर मात्रा में धन आ रहा है। यह हमारे बिलों का भुगतान कर रहा है तथा जिस चीज की हमें आवश्यकता है वह और उससे कुछ ज्यादा ही मिल रहा है। इस संस्था में हम में से प्रत्येक व्यक्ति उन्नति कर रहा है और संपन्न हो रहा है। अब हम सब संपन्नता की चैतन्यता के जीते जागते उदाहरण के रूप में चुने जा सकते हैं। हम आराम से, आसानी से एवं खूबसूरती से जी रहे हैं और काम कर रहे हैं। हमारे पास आंतरिक शांति व सुरक्षा है। हमारा व्यापार जिस प्रकार से बराबर हमारी आशा से अधिक बढ़ रहा है और फल फूल रहा है, उसे हम खुशी के साथ और अनुग्रह के साथ देख रहे हैं। हम इस व्यापार को प्रेम से आशीर्वाद दे रहे हैं और वह ऐसा ही है। चैप्टर 15 मुझे परिवर्तन करना आसान होता है। अपने जीवन को बाहर से बदलने के लिए आपको अंदर से बदलना होगा। जिस क्षण आप बदलने के लिए इच्छुक होंगे, आप पाएँगे कि आश्चर्यजनक रूप से सारा संसार आपकी सहायता करने लगता है। वह प्रत्येक चीज जिसकी आपको आवश्यकता होती है वह आपके पास पहुँचा देगा।
जब हम अपने ऊपर काम करना शुरू करते हैं तो शुरू-शुरू में चीज़ें बिगड़ जाती हैं, पर धीरे-धीरे वह बेहतर होने लगती हैं। यदि ऐसा होता है तो यह ठीक है, यह बेहतर होने की प्रक्रिया की शुरुआत है। यह उसी प्रकार से जैसे उलझे हुए ऊन के धागों को सुलझाना होता है। आप उसके साथ बहते जाइए। जो कुछ भी हम सीखना चाहते हैं उसको सीखने में समय और शक्ति लगती है। आप तुरंत परिवर्तन की आशा ना रखें। धीरता का अर्थ है परिवर्तन का प्रतिरोध। इसका अर्थ है आप लक्ष्य को पाने की प्रक्रिया से गुजरना नहीं चाहते हैं। आप कदम दर कदम आगे बढ़ें, जैसे जैसे आप चलेंगे रास्ता आसान होता जाएगा। चैप्टर 16। जब एक दरवाज़ा बंद होता है तब दूसरा दरवाज़ा खुलता है। कहें, मैं परिवर्तन के लिए तैयार हूँ। क्या आप दुविधा में हैं, हिचकिचा रहे हैं? क्या आप अनुभव कर रहे हैं कि यह सच नहीं है? आपके आड़े क्या विश्वास आ रहा है? याद रखें कि यह केवल एक सोच है और सोच को बदला जा सकता है। जीवन दरवाजों की एक श्रृंखला है जिसमें से कुछ खुल रहे हैं तो कुछ बंद हो रहे हैं। हम एक कमरे से दूसरे कमरे में अलग-अलग अनुभव लिए हुए जाते हैं। हम में से कई लोग कुछ दरवाजे जो पुराने नेगेटिव पैटर्न लिए हुए हैं, कुछ पुराने अवरोध, ब्लॉक्स, वे चीज़ें जो हमें कोई पोषण नहीं दे रही हैं या जिनकी हमारे जीवन में कोई उपयोगिता नहीं है, उन्हें बंद करवाना चाहेंगे। हम में से कई नए दरवाजे खोलने की प्रक्रिया में हैं और उन्हें आश्चर्यजनक नए-नए अनुभव हो रहे हैं। कभी-कभी कुछ सीखने का तजुर्बा तो कभी-कभी कुछ हर्षित करने वाला अनुभव। यह सब जीवन का हिस्सा है और हमें केवल यह जानना है कि हम सुरक्षित हैं। यह केवल एक अनुभव है। सबसे पहले दरवाजे को लेकर जब हम इस दुनिया में आए थे से सबसे आखिरी दरवाजे तक जब हम इस दुनिया से विदा लेंगे, हम सदैव सुरक्षित हैं। यह केवल परिवर्तन मात्र है। हम अपनी अंतरात्मा के साथ शांतिपूर्वक हैं। हम अपने को सुरक्षित व प्रेम किया जाने वाला पाते हैं और यह ऐसा ही है। चैप्टर 17। मैं परिवर्तन के लिए इच्छुक हूँ। यदि हम जो सोचना चाहते हैं उसे उदारता और दृढ़ता से सोचें और बराबर सोचें तो परिवर्तन शीघ्र और आसानी से हो जाएगा। आपने दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में फंसाते हुए जोड़ा, किसी हाथ का अंगूठा ऊपर है। अब उन्हें खोलें और फिर से उसी प्रकार से फंसा लें, दूसरे अंगूठे को ऊपर रखते हुए। अब कैसा लग रहा है? अलग तरह से हो सकता है आपकी गलत प्रक्रिया हो। अपने हाथों को खोल लें और उसे दूसरे प्रकार से जोड़ें और फिर दूसरी तरह से और फिर पहली तरह से। अब कैसा लगता है? अलग तरह का हो सकता है आपको गलत की एक प्रतिक्रिया मिली हो।
अब इतना गलत नहीं लगता। यह वही चीज़ है जब आप कोई नया पैटर्न सीखते हैं। आपको थोड़ा सा अभ्यास चाहिए। आप कोई चीज़ पहली बार करते हैं और कहते हैं नहीं, यह गलत है, और फिर उसे दोबारा नहीं करते और अपनी आरामदेह स्थिति में वापस चले जाते हैं। यदि आप थोड़ा सा अभ्यास करेंगे तो आप पाएंगे कि आप यह नया काम कर सकते हैं। जब आपके पास कुछ ऐसा काम करना दांव पर लगा है, जैसे कि स्वयं को प्रेम करना, तो यह अभ्यास करने योग्य है। चैप्टर 18, मैं परिवर्तन के लिए और बढ़ने के लिए तैयार हूँ। जब हम अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाना चाहते हैं तो हमारे पास वे चीज़ें जिनकी हमें आवश्यकता होती है अपने आप खींची चली आती हैं। मैं नई चीज़ें सीखने के लिए इच्छुक हूँ क्योंकि मैं उन्हें बिल्कुल नहीं जानता। मैं पुरानी धारणाओं को छोड़ना चाहता हूँ जो मेरे लिए अब काम नहीं करती। मैं अपने आसपास की परिस्थितियों को देखना चाहता हूँ और कहता हूँ, मैं अब वह काम आगे नहीं करना चाहता हूँ। मैं अपने आसपास की परिस्थितियों को देखना चाहता हूँ और कहता हूँ, मैं अब वह काम आगे नहीं करना चाहता हूँ। मैं यह जानता हूँ कि मैं अपने में वृद्धि करना चाहता हूँ, एक बेहतर आदमी नहीं, क्योंकि उसका अर्थ हुआ कि मैं उतना अच्छा नहीं हूँ, पर मैं जो कुछ हूँ उससे कुछ अधिक होना चाहता हूँ। बढ़ना और परिवर्तित होना उत्साहजनक है, चाहे मुझे अपने अंदर कुछ दर्द भरी चीज़ों को देखना पड़े उसे करने के लिए। चैप्टर 19, यह केवल एक सोच है तथा सोच को बदला जा सकता है। इस क्षण महत्वपूर्ण यह है कि आप सोचने और विश्वास करने के लिए तथा कहने के लिए क्या चुनते हैं। यही सोच और शब्द आपके भविष्य का निर्माण करेंगे। आपकी आज की सोच आपके कल की, अगले हफ्ते की, अगले महीने की और अगले वर्ष के अनुभवों की रचना करेगी। कितनी बार आपने अपने आप को एक सकारात्मक सोच सोचने से रोका है? ठीक इसी तरह आप अपने को नकारात्मक विचारों को सोचने से रोक सकते हैं। लोग कहते हैं मैं अपने को सोचने से नहीं रोक सकता हूँ। हाँ, आप ऐसा कर सकते हैं। आपको अपने मन को पक्का करना है कि आप यही करने जा रहे हैं। आपको अपनी सोच से संघर्ष नहीं करना है। जब आपके पास नकारात्मक विचार आए तो आप कह सकते हैं, अपने विचारों को बांटने के लिए धन्यवाद। आप अपनी शक्ति नकारात्मक सोच पर नहीं नष्ट कर सकते और फिर भी आप इस बात से मना नहीं कर रहे हैं कि वह वहाँ है नहीं। आप कहेंगे, ओके, आप वहाँ पर हैं और बांटने के लिए धन्यवाद, और मैं कुछ अन्य करने की सोच रहा हूँ। मैं तुम्हारे विचारों से सहमत नहीं हूँ। मैं किसी प्रकार से अन्य प्रकार से काम करने की सोच रहा हूँ। अपने सोच विचार से लड़ो नहीं, उनको मानो और उससे आगे चल पड़ो। चैप्टर 20, अब मैं अपना भविष्य बनाऊंगा।
आपके माता-पिता ने अपनी समझ और ज्ञान के अनुसार आपके लिए सबसे अच्छे काम किए। वे आपको वे चीज़ें, बातें नहीं सिखा सके जो वे स्वयं नहीं जानते थे। यदि आपके माता-पिता स्वयं को प्रेम नहीं करते थे तो ऐसा कोई रास्ता नहीं था जिससे आपको स्वयं से प्रेम करना सिखा सके। आपका शुरुआती बचपन चाहे जैसा रहा हो, बढ़िया या घटिया, अब आप और केवल आप ही अपने जीवन के मालिक हैं। आप अपना समय अपने माता-पिता या प्रारंभिक वातावरण पर दोषारोपण करके बिता सकते हैं, पर यह सब आपको एक सताए हुए या दुखी व्यक्ति के रूप में चित्रित करेगा। इससे आपका कभी कोई भला नहीं होने वाला। आपका जो अभी का विचार है, सोच है, वही आपके भविष्य का निर्माण करेंगे। यह आपके जीवन में नकारात्मकता और दर्द ला सकता है या असीमित आनंदमय जीवन। आप चुन लें आपको क्या चाहिए।